Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Lecture number three में आपका स्वागत है। UGC NET SET J JAM JRF की स्पेशल क्लासेस जिसमें मैथमेटिकल साइंस का लेक्चर नंबर थ्री है और अब टॉपिक हमारा चल रहा है एल्जेब्रिक एंड ऑर्डर्ड प्रॉपर्टीज़। तो इसमें हमने पिछली क्लासेस में आपको डिफरेंट एल्जेब्रिक और ऑर्डर्ड प्रॉपर्टीज़ बताई। कब मैंने बताया कि किन किन प्रॉपर्टीज़ को फॉलो करके एक सेट जो है एक ग्रुप बनेगा, एक अबेलियन ग्रुप बनेगा, देन उसके बाद कितनी प्रॉपर्टीज़ होंगी जिसके बाद वो फील्ड कहलाएगा। तो मैंने बताया था कि ये 11 प्रॉपर्टीज़ अलग अलग बताई थी मैंने, जिनको अगर वो सेटिस्फाई करता है तो वो फील्ड कहलाएगा। ओके, हमने देखा algebraic identities, algebraic additive identity, sorry real number R के सेट के लिए हमने देखा एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, आर इक्वल्स टू आर के लिए additive identity for R equal to zero. Okay, additive identity क्या होती है, आर के लिए जीरो होता है। अब एक बार ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो आर है, क्योंकि हम रियल नंबर के लिए यूज़ कर रहे हैं तो इस टाइप का यूज़ करेंगे, जिससे कि हमें कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि आर के लिए डिफरेंट सिंबल रिलेशन भी होता है, ओके, कुछ और भी हो सकता है। तो अब हम आर के लिए उस टाइप सा डबल आर टाइप का सिंबल यूज़ करेंगे, ओके, जिसको मैं आगे समझाऊंगा भी। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी जो होती है वो रिलेशन के लिए क्या हुआ करती है, रिलेशन के लिए होती है one multiplicative identity, sorry R के लिए, not for relation. Real number R के लिए मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी जो होती है वो वन हुआ करती है, एंड दिस एग्जिस्ट यूनिकली। ऊपर वाली एडिटिव आइडेंटिटी भी जीरो होती है, that is unique, uniquely exist करती है। ओके, तो अभी मैं कह रहा था आर जो नोटेशन अपन को यूज़ करना है वो इस तरीके का डबल आर, पहले आपको एक कैपिटल आर बनाना है, फिर अंदर एक लाइन खींचनी है, this stands for real number. अब हमारी जितनी भी थ्योरम एक्सियम होंगी वो इसी आर पे बेस्ड होंगी। तो चलिए अब हम पहली एक्सियम पढ़ते हैं, एक्सियम इन आर। तो एक्सियम का मीनिंग क्या होता है पहले तो ये जान लीजिए, एक्सियम का मतलब क्या होता है। एक्सियम डोंट हैव प्रूफ, ऐसे कुछ स्टेटमेंट जिनका कोई प्रूफ ना हो, बट दे ऑलवेज होल्ड, परंतु उनको आपको लेकर के चलना ही पड़ेगा, तो उनको उनको एक्सियम कहते हैं। मतलब आप उनकी प्रूफ की डिमांड मत करिए। ओके, जैसे आपने पहले पढ़ा होगा if equal added to equal then whole is a equal, यदि आपने पढ़ा था पहले क्लासेस में, बेसिक क्लासेस में, तो मैं आपको वहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ कि एक्सियम के बारे में। जैसे कहा जाता था कि if A equals to B है, okay, axiom, axiom, okay, if A equals to B है, और अगर आप इसमें एक इक्वल चीज़ें दोनों तरफ ऐड कर दो तो आपका ये एक्सियम बन जाएगा कि जो कंप्लीट बनेगा वो भी क्या होगा, दोनों पार्ट में इक्वल होगा, जिसको हम बोलते थे if equal added to equal then whole is a equal. तो यहाँ पर हमको डिफरेंट डिफरेंट एक्सियम पढ़नी। तो पहली एक्सियम है हमारे पास law of trichotomy, trichotomy, okay, law of trichotomy. तो ट्रिकोटॉमी लॉ क्या कहता है, ये कहता है कि if A comma B belongs to R, यदि A comma B belongs to R है, रियल नंबर है, then exactly one of always hold, ठीक ना। तो इनमें से एक, एक कोई पॉसिबल होगा यहाँ पे, either a greater than zero होगा या इक्वल टू जीरो होगा या लेस देन जीरो होगा।
तो एक बार फिर से जल्दी से क्विकली रिवाइज करते हैं कि एक्सियम इन आर, ओके, तो एक्सियम क्या होते हैं? Axiom don't have proof but they always hold, मतलब ऐसे स्टेटमेंट जिनका प्रूफ नहीं होता है बट वो हमेशा होल्ड ट्रू होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? एक्सियम कहलाते हैं। एक्सियम में पहला पार्ट मैंने आपको क्या बताया, लॉ ऑफ ट्रिकोटॉमी, और लॉ ऑफ ट्रिकोटॉमी कहलाता है if a comma b belongs to R then exactly, uh, one of always hold true, या तो ए ग्रेटर देन जीरो होगा या ए इक्वल टू जीरो होगा या ए लेस देन जीरो होगा। चलिए, तो एक्सियम के बारे में मैंने आपको बता दिया था, हम्म, जो ऑलवेज, अ, होल्ड ट्रू हुआ करते हैं, जो स्टेटमेंट जिनको हमको प्रूफ करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट, तो अब देखते हैं मोनोटोन लॉ ऑफ एडिशन। अभी हम इसमें, अ, मोनोटोन लॉ सेकंड इसकी जो एक्सियम है, पहली एक्सियम क्या थी, लॉ ऑफ ट्रिकोटॉमी, और सेकंड एक्सियम है इसकी मोनोटोन लॉ ऑफ एडिशन। तो मोनोटोन लॉ ऑफ एडिशन क्या कहता है, if a comma b belongs to R and a is greater than zero comma b is greater than zero, मतलब ए जो है जीरो से बड़ा है और बी भी जो है जीरो से बड़ा है, then a comma a plus b always greater than zero. ये तो बहुत सिंपल सी बात है। सेकंड देखेंगे, if is a is less than zero and b is less than zero then a and b, a plus b also less than zero. यहाँ पे ए जो है निगेटिव है, तो इन द सेंस अगर आप इसको ऐसे दिखाई देगा क्वेश्चन में आपको माइनस ए वन और माइनस बी वन, तो यहाँ पे दो नंबर आपके पास ए वन और बी वन है, तो ये भी निगेटिव ये भी negative, always it is less than zero. Okay, तो ये मोनोटोन लॉ ऑफ एडिशन आपने देखा है। अब law of monotone, <clears throat> law of monotone under multiplication, ठीक है ना। तो हम मोनोटोन लॉ को मल्टीप्लिकेशन के अंदर देखते हैं कैसे काम करेगा, ये देखिए। तो for example a, if a is greater than zero and b is greater than zero, this multi, this means a into b greater than zero. अगर दोनों ग्रेटर देन जीरो हैं तो a into b greater than zero. इसको, अ, और दूसरा देखिए, if a is less than zero b is less than zero then a into b greater than zero. अगर दोनों मल्टीप्लाई हैं तो इनका प्रोडक्ट पॉजिटिव होगा। हम इसको उल्टे तरीके से भी देख सकते हैं, रिवर्स तरीके से भी कई बार आ जाता है एग्जाम में। If a into b greater than zero this means a is greater than zero and b is greater than zero, और you can say a less than zero and b is less than zero. Okay, इसी तरीके से if a into b less than zero, मतलब अगर ए इंटू बी का प्रोडक्ट निगेटिव है, या मतलब ए पॉजिटिव होगा बी निगेटिव होगा, या ए निगेटिव होगा और बी पॉजिटिव होगा, ठीक है। अ, देखिए एक और चीज़ की if a is belongs to R, मतलब ए जो है वो रियल नंबर का एलिमेंट है। If a is belongs to R where a is not equal to zero and a square greater than zero, और यहाँ पर क्या कह रहा है कि ए स्क्वायर की वैल्यू जो है जीरो से बड़ी है होगी, ये रिजल्ट है। Okay, if a is greater than zero then a is not equal to zero, then a square जो होगा इवन नंबर होगा always greater than zero. A cube is may be greater than zero और लेस देन जीरो, मतलब ए क्यूब है जीरो से अच्छा बड़ा हो सकता है या छोटा हो सकता है। Next, if a is greater than zero and b is greater than zero, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है।
If a is greater than zero और b is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, यहाँ पे देखिए if a is greater than और इक्वल टू ज़ीरो और b is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, हम्म, देन अगर a लेस देन b है, if a is less than b, यहाँ पे भी एक काम करिए, इक्वल मत लगाइए, if a is greater than zero and b is greater than zero लगाइए। If a is less than b then definitely a square less than b square, then definitely a square less than b square. तो यहाँ पे दिस और इस implies and implied by दोनों तरफ है। देखिए a is less than b, if a is less than b this implies that और implied by a square less than b square. और कंडीशन क्या दी गई है, a is greater than zero, b is greater than zero, तो इसका उल्टा भी ट्रू होगा क्योंकि ये कंडीशन अप्लाइड है। Okay, if a square less than b square then a is less than b, because दोनों पॉजिटिव हैं, बट निगेटिव होते तो सीन अलग होता। Similarly if a is greater than b then, sorry, a is less than b then if a is less than b, इसका मतलब क्या हो जाएगा, under root b is also greater than under root a. Under root b जो होगा वो अंडर रूट ए से बड़ा होगा, और हम इसका रिवर्स भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या लगाएँगे, इम्प्लाइज एंड इम्प्लाइड बाई, ठीक है ना, क्योंकि ये कंडीशन अप्लाई है। ध्यान रखिएगा ये तभी होगा, मतलब रिवर्स साइड में यहाँ से यहाँ तक इस स्टेटमेंट की तरफ आप तभी पहुँचेंगे जब a is greater than zero और b is greater than zero, ये आपको दिया हुआ है, तभी आपका जो है आप इधर से इधर जा पाएँगे। ओके, तो फाइनली एक और रिजल्ट नोट कीजिए। हम जानते हैं सीक्वेंस इन सीरीज में एक काम में आएगा। As we know arithmetic mean is always greater than geometric mean. So अगर मान लीजिए कि हमारे पास n रियल नंबर्स हैं, a one, a two, a three, up to up to up to up to a n, we have n real numbers, ये हमारे पास इतने रियल नंबर आपको दिए गए हैं। देन क्या सीरीज क्या बनेगा रिजल्ट अपने पास, a one plus a two plus a three plus dot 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 a n divided by n always greater than और इक्वल टू, इसका जी एम जो बनेगा a one into a two into a three dot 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 a n की होल पावर वन बाई एन। ये हमको सीक्वेंस एंड सीरीज़ में, और जब हम अभी सीरीज़ पढ़ेंगे स्पेशल, है ना, तो तब हमको ये काम में आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आज हमारा टॉपिक जो है, जिसका टॉपिक था हमारे पास कि real number system as a complete ordered field, यहाँ पे कंप्लीट होता है। मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.